हाँ जी, राम राम, नमस्कार सभी को। आपका अपने YouTube channel Meri Online Class पर मैं आपका स्वागत करता हूँ। और आज हम इस चैनल पर क्लास प्लस वन की chemistry की सीरीज़ हम स्टार्ट कर रहे हैं और इस सीरीज़ के अंदर हम पहला ही चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं और उस चैप्टर का नाम है सब basic concept of chemistry. जो आपके पहले चैप्टर का जैसे आपको पता ही होगा कि नाम आपने पढ़ ही लिया होगा, इसके अंदर जैसे नाम से क्लियर हो रहा है some basic concept of chemistry, some basic concept of chemistry. तो जब आप chemistry स्टार्टिंग से स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको chemistry के बारे में पता होना चाहिए कि chemistry है क्या, किस तरह से ये आपको यूज होती है, क्यों आपको पढ़ना चाहिए कि नहीं पढ़ना चाहिए। तो इसके बारे में हम आज जानेंगे। और chemistry के जो सिंपल सा बेसिक जो कंसेप्ट है, उसकी जो नींव है, जो उसकी रूट्स है, मतलब जड़ है, उसके बारे में आज हम पढ़ेंगे। तो बिना देरी के हम स्टार्ट करते हैं, चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड पे और देखते हैं कि chemistry सबसे पहले जान लेंगे chemistry होती क्या है। तो यहाँ पे देखिए मैंने डिफाइन कर रखा है chemistry को। Chemistry, chemistry it is the branch of science that deals with composition, structure, properties of matter. Chemistry is called the science of atom and molecule. देखो chemistry जो है वो आपको किसकी स्टडी कराएगी, मैटर की स्टडी कराएगी। देखो बिल्कुल मैं बेसिक से लेके चल रहा हूँ, अगर आप ध्यान से सुनते जाओगे, समझते जाओगे तो I hope आपको chemistry इजी लगेगी। देखिए मैं आपको क्या कह रहा हूँ कि सिंपल सी लैंग्वेज में कहूँ तो chemistry is that branch of science which detail study about the matter. अब डिटेल में क्या क्या आ गया, कंपोजिशन, भी मैटर किन किन से मिलकर बना होता है, उस मैटर का स्ट्रक्चर कैसा होता है, उसकी प्रॉपर्टीज मतलब गुण धर्म कैसा होगा, किसी के साथ रिएक्ट करवा के देखेंगे क्या चेंजिंग आएगा एसिड के साथ, बेस के साथ, तो इस तरह से हम उसकी प्रॉपर्टीज भी स्टडी करेंगे। Chemistry को science of atom and molecule भी कहा जाता है, यानी ये जो आपके पास स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं उन स्मॉल पार्टिकल्स की स्टडी कौन करवाएगा, साइंस करवाएगा। और साइंस के अंदर एक ब्रांच बना दी हमने, कौन सी, chemistry. तो chemistry कराएगी स्मॉल पार्टिकल्स का। तो आपको समझ में आ गया chemistry क्या है। It is the branch of science that deals with the study of composition, structure and properties of matter. तो जो मैटर के बारे में स्टडी करे, एक ही लाइन में अगर मैं कहूँ कि chemistry की definition क्या है, तो साइंस की वो ब्रांच जो मैटर के बारे में स्टडी कराए, that is known as chemistry.
अब हमने क्या किया, chemistry के अलग-अलग ब्रांच बना दी। अब देखो बच्चों, वैसे तो chemistry की ना बहुत सी ब्रांच, chemistry के बहुत सी ब्रांच, बट उनमें से हमारे पास तीन ब्रांच जो है वो आपकी मेन है, जिनमें से आपके पास कौन सा हो जाएगा, एक तो आपके पास हो जाएगा जैसे यहाँ पे लिख रखा है organic chemistry, second inorganic chemistry और थर्ड इज आपका physical chemistry. This branch deals with study of carbon compounds, specially hydrocarbon and their derivative. Organic chemistry में हम जो कार्बन कंपाउंड्स हैं उनकी स्टडी करवाते हैं, स्पेशली हाइड्रोकार्बन। हाइड्रोकार्बन का मतलब दो वर्ड का कॉम्बिनेशन देखो मैं ऊपर लिख रहा हूं यहाँ पे, देखिए हाइड्रो प्लस कार्बन। हाइड्रो किससे है? हाइड्रोजन से, और कार्बन आपको पता ही है। ऐसा compound which contain only carbon and hydrogen known as hydrocarbon. ऐसा आपके पास कोई कंपाउंड है जिसके अंदर केवल हाइड्रोजन कार्बन है, उसको हम क्या बोलते हैं? हाइड्रोकार्बन बोलते हैं। और हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव के बारे में भी स्टडी कराइए। हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव जैसे मान लीजिए सी एच फोर है, ये आपका मीथेन है, टेंथ क्लास में पढ़ा भी होगा, साइंस में आता है। इसका एक हाइड्रोजन मैं किसी दूसरे एलिमेंट के एटम से रिप्लेस कर देता हूँ, जैसे तीन तो मैंने ही रख दी और एक मैंने रिप्लेस कर दिया हेलोजन से क्लोरीन से, तो ये आपका बन जाता है हेलो अल्केन। क्या बन जाता है ये? Halo alkane. तो ये जो आपके अलग-अलग कंपाउंड्स आते जाएंगे वो सारे डेरिवेटिव होते हैं। अल्कोहल पढ़ा होगा आपने टेंथ क्लास के अंदर, एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड, ये जितने भी आपने कंपाउंड्स पढ़े हैं बच्चों वो सारे के सारे ऑर्गेनिक chemistry के अंदर आएंगे जो हाइड्रोकार्बन के डेरिवेटिव। तो organic chemistry, that branch of chemistry which deals with study of carbon compounds. इतना ही याद कर लो तो बहुत है कि कार्बन कंपाउंड्स की स्टडी कराई वो कौन सी होती है, ऑर्गेनिक chemistry होती है। आगे जब डिटेल में पढ़ेंगे तो ये नहीं है कि जो सी ओ टू की स्टडी कराए कार्बन का कंपाउंड है ये क्या ऑर्गेनिक chemistry में आएगा, नहीं, बिल्कुल नहीं आएगा, ये आपका इनऑर्गेनिक में आएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं इनऑर्गेनिक chemistry क्या है। This branch deals with study of compounds of all other elements except carbon. It largely concern itself with the study of mineral found in the earth crust. ये क्या करता है, उन सभी एलिमेंट की स्टडी कराता है, बस किसको छोड़कर, कार्बन को छोड़कर। इस बात का ध्यान रखना, केवल कार्बन को छोड़कर ये जो स्टडी करवाता है उस ब्रांच ऑफ chemistry को हम क्या बोलेंगे, इनऑर्गेनिक chemistry. आगे बात समझे। तो ये आपके पास ज्यादातर स्टडी किसकी कराती है, मिनरल जो आपके अर्थ क्रस्ट में मिलते हैं, ठीक है। मेटलर्जी आपने एक, अ, टॉपिक पढ़ा होगा क्लास टेंथ के अंदर, मेटल नॉन मेटल के अंदर, वो आपका इनऑर्गेनिक chemistry का ही चैप्टर है, ठीक है। उसके बाद हम बात करें फिजिकल chemistry.
The explanation of fundamental principle various chemical phenomena is the main concern of this branch. इसके अंदर क्या होते हैं, फंडामेंटल प्रिंसिपल पढ़े जाते हैं केमिकल फिनोमिना के। बहुत सारे हमारे पास केमिकल फिनोमिना होते हैं, उसके फंडामेंटल प्रिंसिपल को पढ़ा जाएगा। ये आपका मेन इस ब्रांच का उद्देश्य रहेगा कि उनको हम स्टडी करें। It is basically concern with the law and theory of the different branch of chemistry. ठीक है बच्चों, इसके अलावा भी, इसके अलावा भी आपके पास कुछ और ब्रांच रह जाती है chemistry की, उसके मैं नाम लिख देता हूँ। ठीक है, जस्ट ए मिनट। कुछ और भी ब्रांच है chemistry की, और वो ब्रांच कौन सी है मैं कुछ नाम लिख देता हूँ, मैं उनके बारे में डिटेल नहीं करूँगा। पहला है आपका इंडस्ट्रियल chemistry. ये जब आप बहुत डिटेल में जाओगे, एमएससी बीएससी करोगे, तब आपको इनकी ब्रांच के बारे में स्टडी करना है। अभी वन टू के अंदर हम मेन तीन ही ब्रांच बना के चले हैं, organic chemistry, inorganic chemistry and physical chemistry. एक होता है एनालिटिकल chemistry. एनालिटिकल chemistry सिर्फ आप नाम नाम याद करते हो तो कर लेना, मैं आपके यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ। इंडस्ट्रियल chemistry हो गया, एनालिटिकल chemistry हो गया, बायोकेमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, और एक आपका हो जाएगा न्यूक्लियर chemistry, न्यूक्लियर chemistry. तो ये चार और भी ब्रांच होती है, बट मेन आपको मैंने तीन ही ब्रांच के अंदर क्या किया है, क्लासिफिकेशन किया। तो आई होप chemistry का जो ब्रांच है और chemistry की definition है समझ में आ गई। मैं कहता हूँ एक ही लाइन में याद कीजिए, साइंस की वो ब्रांच जो मैटर के बारे में डिटेल स्टडी कराए उसको हम क्या कहते हैं, chemistry कहते हैं। जो कार्बन कंपाउंड्स की कराए ऑर्गेनिक chemistry, मिनरल की कराए इनऑर्गेनिक chemistry, और जो आपकी केमिकल फिनोमिना है उसके फंडामेंटल प्रिंसिपल के बारे में बात करें वो आपके पास कौन सा हो जाएगा, फिजिकल chemistry. अब हम बात जान लेते हैं कि इस chemistry का इंपॉर्टेंस क्या है। तो importance of chemistry, chemistry has direct impact on our life and has wide range of application different field, these are given below. आपके पास सबसे ज़्यादा रोल है, मैं कहूँ तो ये गलत नहीं है कि आज chemistry से सब कुछ पॉसिबल हो रहा है। तो chemistry जो है वो play a centre role in the science, play a centre role in the science. Science के अंदर वो आपके पास एक सेंटर का रोल अदा कर रही है, कौन, chemistry. ठीक है, यानी मैं ये कहता हूं कि अगर chemistry नहीं होती तो ह्यूमन लाइफ पॉसिबल नहीं है। अब आप कई बच्चे ऐसे सोचते हैं chemistry is very difficult subject, ये तो थ्योरेटिकल है, इसको तो याद करना पड़ेगा, इसको तो रटना पड़ेगा। नहीं, थोड़ा समझिए, chemistry is very easy, आप लव करने लग जाएंगे chemistry से, बट आपको थोड़ा सा कंसेप्ट को क्लियर करते जाना है और आपको ध्यान से देखना है। मैं ये कहता हूँ कि ह्यूमन लाइफ के अंदर ह्यूमन लाइफ पॉसिबल है तो अभी पता चल जाएगा आपको कि chemistry की वजह से, और अब आप जी रहे हो, आप उस chemistry के बारे में पढ़ना नहीं चाहते।
तो ये chemistry तो पढ़ना चाहिए आपको, जिसे हम आज हर जगह यूज कर रहे हैं। सबसे हमारा पहला पॉइंट आता है कि agriculture and food. It has provide chemical fertiliser such as urea. अब हम क्या करते हैं, खेती करते हैं। मोस्टली हमारा जो कृषि प्रधान देश है उसमें लोग खेती करते हैं। तो खेती में आपके पास क्या होता है, जब हम एग्रीकल्चर के अंदर, फसल के अंदर क्रॉप्स को जब ग्रोथ वगैरह के लिए तो हम क्या डालते हैं, उसके अंदर यूरिया डालते हैं, ठीक है। यूरिया का फॉर्मूला अगर मैं आपको किसी को याद करना हो तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, H one second, H two N C O N H two, ये यूरिया का फॉर्मूला है बच्चों। Calcium phosphate, sodium nitrate, ammonium phosphate, ये कुछ एग्जांपल्स दिए हैं जो केमिकल फर्टिलाइजर के तौर पर यूज होते हैं। It has helped to protect the crop from insect and harmful bacteria by the use of certain effective insecticide, fungicide and pesticide. देखो आपकी जो जितनी भी दवाइयाँ हैं, आपने अब जो खेती कर रहे हैं तो उसके अंदर जो आपने क्रॉप को आपने ग्रोथ करवाना था उसमें हमने यूरिया डाल दिया, हो सकता है उसको भी डिजीज आ जाता है। जैसे ह्यूमन लाइफ के अंदर डिजीज होते हैं वैसे उनको भी डिजीज होते हैं, उनको भी रोग होते हैं। उनको बैक्टीरिया या कीट से बचाने के लिए हम जो केमिकल यूज करते हैं वो भी तो किसकी देन है, chemistry की देन है। तो सब कुछ पॉसिबल हो पा रहा है किससे, chemistry से। नेक्स्ट है the use of preservatives has help to preserve food product like jam, butter, squash ETC for longer periods. अब आपके सिंपल एग्जांपल लेके चलूं भाई, आपके जो कुरकुरे हैं, नमकीन हैं, आपके चिप्स हैं, ऐसा तो नहीं है ना बनाया उसी टाइम आपको दे दिया। उसमें क्या किया जाता है, नाइट्रोजन गैस को पैक किया जाता है, क्लास टेंथ में पढ़ा भी होगा, ताकि वो जो उसके अंदर जो फूड है वो जल्दी से खराब ना हो। तो ये किसने बताया कि इनर्ट होगा, ये गैस डाल दो आपका फूड खराब नहीं होगा। और भी फूड प्रिजर्वेटिव होते हैं जैसे सोडियम बेंजोएट वगैरह हैं, वो भी आपका as a food preservative use किए जाते हैं। हम आगे पढ़ेंगे, बस इतना पता होना चाहिए कि हाँ यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास आता है in health and sanitation. It has provide mankind with a large number of life saving drugs. अब मैं आपको ये कहूँ कि आप ये सोचिए कि हेल्थ के अंदर तो बहुत ज़्यादा रोल है। आज के टाइम में जो कोरोना अपना इतना विकराल रूप लिया हुआ है, उसकी अगर वैक्सीनेशन कर रहे हैं, हम मेडिसिन बना रहे हैं, अब कौन बता रहा है कि इसके साथ ऐसे रिएक्ट कराएंगे वायरस को कमज़ोर कर देंगे, इससे वायरस को किल कर सकते हैं, इससे ये कर सकते हैं, इससे वायरस की ग्रोथ को रोक सकते हैं। तो वो कौन बता रहा है, chemistry. तो आज अगर आप chemistry पढ़ नहीं रहे होते, chemistry लोग नहीं पढ़ी होती, तो आज इस वायरस पे कैसे काबू पाया जाता, ठीक है। तो यानी कहने का मतलब है कि मैंने पहले बता दिया कि ह्यूमन लाइफ के अंदर बहुत बड़ा रोल है, पॉसिबल ही नहीं है chemistry के बगैर।
टुडे जो आपके पास जितनी भी दवाइयों की कंपनियां हैं वो जो आपके पास मेडिसिन हैं वो तैयार करती है, ड्रग्स वगैरह बनाती है। जैसे इसमें एग्जांपल लिया हुआ है discovery of sulpha drugs, penicillin, life saving drugs. और दो नाम ये देखो, cisplatin and taxol. Cisplatin and taxol जो है been found to be very effective for cancer therapy. देखो पहले एक, अब तो कोरोना ज़्यादा हम महामारी के तौर पे इसको लिया है। कैंसर जो होता था उससे भी लोग डरते थे कि कैंसर हो गया तो ठीक नहीं होगा, और रोगी को तो बताते नहीं थे, ठीक है ना, जो मरीज होता है उसको तो बता, बताते नहीं थे कि आपको कैंसर है, ठीक। और कुछ और एग्जाम्पल हम बात कर लेते हैं, AZT is used for AIDS victim. ये जो आपके पास मैंने बताया कुछ नाम लिए जैसे सिस्प्लेटिनम, टैक्सोल वगैरह, एजीटी, तो आप, आप समझ गए होंगे कि इनका कितना बड़ा रोल है हमारे, है ना। तो इस तरह से आपको ध्यान रखना है, रोल काफ़ी है, आपको chemistry को पढ़ना चाहिए, इंटरेस्ट लेना चाहिए। आज हम इस पूरी दुनिया से उभर पाए हैं तो वो भी किसकी देन है, chemistry की देन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं, देखते हैं और chemistry क्या करती है। हाँ, अब आपके पास सैनिटाइजर बना रखे हैं मैंने ना कि ये बैक्टीरिया को किल कर दे, ये कर दे। तो देखो डिसइंफेक्टेंट क्या होता है, डिसइंफेक्टेंट सच एज फिनोल। अब फिनोल की कितनी अमाउंट आपकी डिसइंफेक्टेंट होगी, दो होते हैं, एक होता है डिसइंफेक्टेंट, एक होता है एंटीसेप्टिक, ठीक है। Are use to kill the micro organisms present in drains, toilet और फ्लोर्स। टॉयलेट के अंदर, फ्लोर के अंदर, ड्रेन्स के अंदर, इनके अंदर जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनको किल करने के लिए, उनको किल करने के लिए हम किसका यूज करते हैं, डिसइंफेक्टेंट यूज करते हैं, जो कि किसका होता है, फिनोल का होता है। तो बताओ अब फिनोल की स्टडी कौन करवाएगा, chemistry करवाएगा ना। तो कैसे साफ सफाई रख पाएंगे अपने पास, chemistry का नॉलेज होगा तभी तो रख पाएंगे ना। Next, at low concentration of chlorine 0.2 to 0.4 parts per million. अब देखो ये जो पीपीएम है पार्ट्स पर मिलियन, ये मैं आगे पढ़ाऊंगा कि क्या है। आप ये सोचिए कि हाँ वैसे तो आपको पता चल गया होगा पार्ट्स पर मिलियन यानी एक मिलियन के अंदर कितने पार्ट हैं, तो 0.2 से लेकर 0.4 पार्ट्स हैं। Is used for sterilization of water to make to fit for drinking purpose. देखो सबसे ज्यादा जीने के लिए जरूरी है वाटर। डेली लाइफ के हम उसके बिना रह ही नहीं सकते, एक दिन भी नहीं रह सकते, और उसके अंदर भी chemistry का यूज। तो आप देखो कितना बेहतरीन सब्जेक्ट होगा आपके लिए। आपको तो इसके लिए इंटरेस्ट जानना चाहिए कि ये हाँ जिसके बारे में हम जी रहे हैं, जिससे हम जी रहे हैं, कम से कम उसको तो जाने कि वो है क्या, ठीक है। अब अपने बारे में तो सोच लिया, अब एनवायरनमेंट के बारे में तो सोच लें, है ना। अपने आसपास जब एनवायरनमेंट ठीक होगा तभी तो बात बन पाएगी ना। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम सेविंग द एनवायरनमेंट।
एनवायरनमेंट को सेव करने में भी हम इसका बहुत बड़ा रोल है chemistry का। The rapid industrialization all over the world has resulted in lot of pollution. अब आपको पता है, देखो वर्ल्ड के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन सबसे ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है। जैसे सेंटेंस में लिखा रैपिड, बहुत तेजी से बढ़ रहा है, ये आपके पास पॉल्यूशन को क्रिएट कर रहा है। Poisonous gases and chemicals are being constantly released in the atmosphere. तो जहरीली जो गैस है, जहरीले जो केमिकल है वो रिलीज हो रहे हैं, वो आपके उनकी संख्या, उनकी अमाउंट बढ़ रही है एटमॉस्फेयर के अंदर। They are pollute, polluting environment at an alarming rate. Scientist are working day and night to develop substitute which may cause lower pollution. तो ये अभी साइंटिस्ट चल भी रहा है, ठीक है ना, तो ये भी आपका आगे से आगे भी वर्क करता रहेगा, बहुत कुछ इसमें किया भी है। जैसे कुछ एग्जांपल्स हैं, C N G, compressed natural gas, a substitute of petrol. अब जब पहले, अ, पेट्रोल से प्रदूषण ज़्यादा होता है तो पॉल्यूशन कम करने के लिए दिल्ली वगैरह के अंदर या हम जितने भी एन सी आर हैं उन एन सी आर के अंदर हमने क्या कर रखा है कि पेट्रोल की बजाय आप अपने जो व्हीकल्स हैं, जो अपनी कार है वो किससे चला सकते हो, सी एन जी से चला सकते हो। और सी एन जी की फुल फॉर्म क्या है, compressed natural gas. Is very effective in checking pollution caused by automobiles. तो ये तो आपको समझ है। अब इंडस्ट्री के अंदर भी यूज है। Chemistry has played important role in developing many industrial manufacture, fertilizer, alkali, acid, salt, dye, polymer, drugs, soap, detergent. अब बताओ भाई, अब आपके कपड़े गंदे हो गए हैं, कैसे साफ होंगे? सोप से होंगे, डिटर्जेंट से होंगे, और आप कपड़े कौन से पहनोगे, किसके बने हुए होंगे? तो ये आपको सारी चीज़ें कौन स्टडी करवाएगा? ये आपको chemistry तो करवाने वाला है। Metals and other inorganic and organic chemical including new material contribute a big way to the national economy. तो इस तरह से आपने देखा कि chemistry का बहुत ज़्यादा क्या रोल है। Chemistry play a central role in the science and is often intertwined with other branch of science like physics, biology, zoology, spelling आप चेक करना, and etc. Chemistry also play an important role in daily life. तो ये लाइन तो मैं पहले लिख दिया था कि जो chemistry है वो आपका एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है इन डेली लाइफ के अंदर, ठीक है। अच्छा, मैं कुछ और बताता हूँ, टेक्नोलॉजी के अंदर यूज होता है बच्चों chemistry का। यहाँ पे मैंने, अ, स्लाइड के अंदर थोड़ा सा रह गया था, जस्ट ए मिनट। टेक्नोलॉजी के अंदर एक मिनट बच्चों, देखिए मैं आपको बता रहा हूँ कि टेक्नोलॉजी के अंदर और इन डिफेंस, इन डिफेंस में भी आपका बहुत ज़्यादा रोल है, सबसे ज़्यादा यूज हो रहा है। जैसे आप, अ, आंसू गैस के गोले हैं, उसमें कौन सी गैस होती है, क्लोरोपिक्रीन जो गैस होती है, कैसे बनी होगी जो हार्मफुल भी ना हो, भीड़ को हम क्राउडिंग को कंट्रोल भी कर पाएँ। टेक्नोलॉजी के अंदर आपने चिप के बारे में पढ़ा होगा, जो चिप होती है सिलिकॉन और जर्मेनियम की बनी होती है, सिलिकॉन उसमें सबसे ज़्यादा यूज होता है, ठीक है। ये जो आपके, अ, सनलाइट को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो ये सब आपके पास क्या है, ये सब chemistry की देन है, उसके अंदर एलिमेंट्स उनकी हम स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके पास आता है मैटर। मैटर क्या होता है? Anything which has mass and occupy space is called matter. कुछ भी, नाम ही पहले दे दिया, एनीथिंग जिसके पास दो गुण होने चाहिए। मैटर के पास अगर कोई ऑब्जेक्ट जिसके पास ये दो प्रॉपर्टीज है, सॉरी उसके पास दो प्रॉपर्टीज है, कौन कौन सी? एक तो क्या होनी चाहिए, मास होना चाहिए, और एक क्या होना चाहिए आपके पास, स्पेस होना चाहिए। उसको हम क्या बोलते हैं, मैटर बोलते हैं, ठीक है। जैसे एग्जांपल दिए बुक, पेंसिल, वाटर, एयर, ये सारे आपके पास क्या है, मैटर है, ठीक है। Mass and they occupy space, उनका कुछ ना कुछ वॉल्यूम है, उनका स्पेस भी है, यानी, अ, उनका कुछ ना कुछ वॉल्यूम है, ठीक है ना। तो आप अपने कमरे में नज़र दौड़ाइए या आप जहाँ भी बैठे हैं अपने आसपास नज़र लगाइए और बताइए, सोचिए कि आप के पास कोई ऐसा एग्जाम्पल है जो मैटर नहीं है, ठीक है। मुझे तो नहीं बता सकते क्योंकि ऑफलाइन है, बट सोचिए आप। तो इसमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको क्या ऐसा कोई नाम सर्च हुआ जिससे आपको ये पता चला है कि this is not a matter. तो इस वीडियो के कमेंट में ज़रूर डालिए, मैं वहाँ पे आपका रिप्लाई करूँगा। नेक्स्ट आपके पास आता है क्लासिफिकेशन ऑफ मैटर। क्लासिफिकेशन दो प्रकार से कर सकते हैं, फिजिकल क्लासिफिकेशन और केमिकल क्लासिफिकेशन। फिजिकल क्लासिफिकेशन में फिजिकल स्टेट भी होता है, जैसे आपका एक तो हो गया सॉलिड, एक आपका हो गया लिक्विड और एक आपके पास हो जाएगा गैस, ठीक है। सॉलिड, लिक्विड और यहाँ लिख देता हूँ गैस, ठीक। तो ये तीन प्रकार से आप क्लासिफिकेशन कर सकते हो। केमिकल में दो होते हैं, मैं आपको अभी चार्ट पे ले चलूंगा। एक होता है आपका प्योर सब्सटेंस और एक होता है आपके पास कंपाउंड, सॉरी मिक्सचर। और प्योर सब्सटेंस दो टाइप के होते हैं, एलिमेंट एंड कंपाउंड। और मिक्सचर भी दो टाइप के हम क्लासिफिकेशन कर देंगे, एक आपका होमोजीनियस और एक आपका हेट्रोजीनियस। तो चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे बिना देरी करते हुए। देखिए मैटर यहाँ पे कुछ, यहाँ पे थोड़ा सा आपको एक और करना पड़ेगा। ये मैटर का केमिकल क्लासिफिकेशन है, ये मैटर का क्या है आपका केमिकल क्लासिफिकेशन। और मैटर का अगर आपको फिजिकल क्लासिफिकेशन करना है, मैटर का क्या करना है आपको फिजिकल क्लासिफिकेशन करना है, तो फिजिकल क्लासिफिकेशन में तीन आएंगे। एक तो आएगा आपके पास सॉलिड, एक आएगा लिक्विड और एक आपके पास आ जाएगा गैस। तो तीन हो जाएंगे, सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है। तो केमिकल क्लासिफिकेशन में क्या होता है, दो पार्ट होते हैं, एक होता है प्योर सब्सटेंस, एक होता है आपका मिक्सचर। और प्योर सब्सटेंस के फिर दो पार्ट पड़ेंगे, एलिमेंट और कंपाउंड, और मिक्सचर के दो पार्ट पड़ेंगे, होमोजेनियस और हेट्रोजीनियस। तो पता होना चाहिए कौन किसके पार्ट है। देखो फिजिकल क्लासिफिकेशन के हिसाब से थ्री टाइप्स, सॉलिड, लिक्विड और गैस। और केमिकल क्लासिफिकेशन के हिसाब से तीन हो जाएंगे आपके पास, सॉरी दो हो जाएंगे केमिकल के हिसाब से, प्योर सब्सटेंस और मिक्सचर, ठीक है। एलिमेंट और कंपाउंड दो पार्ट प्योर सब्सटेंस करेंगे और होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस आपके किस करेंगे, मिक्सचर करेंगे। नेक्स्ट देखिए फिजिकल क्लासिफिकेशन में अगर मैं बात करूं तो तीन स्टेप बताइए आपको, तीन स्टेट बताइए आपको, सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड्स क्या होते हैं? The particles are held very close to each other in a orderly fashion and there is no much freedom of movement. यानी इनके अंदर जो पार्टिकल होते हैं, इनके पार्टिकल क्या होते हैं, क्लोज क्लोज होते हैं और ये फ्रीली जो है वो मूव नहीं कर सकते, घूम नहीं सकते, इधर उधर नहीं जा सकते। हाँ, but they oscillate, but they oscillate, पर वो क्या कर सकते हैं, ऑसिलेट तो कर सकते हैं। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। करेक्टरिस्टिक क्या है, डेफिनाइट वॉल्यूम होता है, डेफिनाइट क्या होती है, इसकी शेप होती है, ये तो आपने पढ़ी रखा होगा। इसके वॉल्यूम में, अ, चेंज नहीं आता, उसके शेप में कोई चेंज नहीं आता, क्योंकि जब ये पार्टिकल हिलेंगे नहीं, ये पार्टिकल आपके फिक्स हैं, चल ही नहीं सकते, तो शेप के अंदर चेंज कैसे आएगा। जैसे एक बार ये अरेंजमेंट होकर, ऑर्डरली अरेंजमेंट होकर कुछ अरेंजमेंट बना दिया, उस अरेंजमेंट से हमें उसका कोई शेप मिला, तो शेप में कैसे चेंज आएगा जब पार्टिकल हिलेगा ही नहीं, ठीक है। तो डेफिनेट रहेगी शेप और वॉल्यूम भी क्या रहेगा, डेफिनेट रहेगा। लिक्विड की बात करें, in liquid the particles are close to each other but can move around. इसमें पार्टिकल हैं नजदीक तो होते हैं बट आपके पास क्या कर सकते हैं, वो मूव कर सकते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है, क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। करेक्टरिस्टिक्स क्या हो जाएगी इसकी, definite volume but not definite shape. मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बहुत सारी करेक्टरिस्टिक करा दूंगा, यहाँ पे केवल एक ही करेक्टरिस्टिक्स पढ़ रहे हैं, जैसे, अ, solids are incompressible, uh, high intermolecular force of attraction, uh, और शॉर्ट इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस, इस तरह की बहुत सारी प्रॉपर्टीज, अ, या करेक्टरिस्टिक्स हम कर सकते हैं, बट अभी आपको एक बिल्कुल बेसिक आइडिया ले रहे हैं। इसका वॉल्यूम डेफिनेट होता है, चाहे आप उसको गिलास में डालो, चाहे आप उसको थाली में डालो, चाहे आप उसको टब में डालो, अ, लिक्विड का वॉल्यूम चेंज होने वाला नहीं है, बट शेप चेंज हो जाएगी। जैसे मान लो आपने वाटर है, गिलास में डाल रखा है तो वाटर की शेप वही होगी जो गिलास की होगी, और अगर आपने उसको किसी, अ, और कंटेनर के अंदर डाल दिया तो लिक्विड की शेप शेप ऑफ कंटेनर पर डिपेंड करती है। गैस के अंदर क्या होता है, the particle are far apart as compare to those present in solid और liquid state, their movement is easy and fast characteristic, sorry and fast. Next आपके पास करेक्टरिस्टिक ऑफ गैसेस। गैस के अंदर क्या होता है कि जो पार्टिकल होते हैं वो बहुत दूर होते हैं, बहुत दूर होते हैं। अभी मैंने इतने दूर भी नहीं दिखा बट और भी दूर होते हैं, ठीक है, as compare to solid and liquid. They, their movement is easy and fast, और उनकी मूवमेंट जो होती है बहुत फास्ट होती है, ठीक है।
Neither definite volume nor definite shape, they completely occupy the container in which they are placed. अब मान लीजिए एक ही सिलेंडर है, इसके अंदर आपने एक लीटर गैस डाला तो ऐसा तो नहीं नीचे नीचे रहेगी, ये पूरे में घूमती रहेगी, ठीक है, तो इतना स्पेस ऑक्यूपाई कर लिया। और अगर मैंने उसी एक लीटर गैस को बड़े कंटेनर के डाल दिया तो भी ऐसा तो नहीं नीचे नीचे रहेगी, ये भी पूरे कंटेनर के अंदर रहेगी। तो यानी ये उतना स्थान घेरेगी। इसका वॉल्यूम क्या होता है, इसका वॉल्यूम वॉल्यूम ऑफ कंटेनर के बराबर होता है। जितना आपका कंटेनर का वॉल्यूम होगा उतना ही वॉल्यूम आपके पास किसका होगा, गैस का होगा। तो फिक्स नहीं है। और जब ये घूम रहे हैं, रुक ही नहीं रहे, तो हम कैसे पता लगा पाएंगे कि इसकी शेप कैसी है। तो बच्चों आज के लेक्चर में हमने मैटर का फिजिकल क्लासिफिकेशन कंप्लीट कर लिया है और नेक्स्ट सेशन के अंदर आपको केमिकल क्लासिफिकेशन के बारे में बताएंगे कि केमिकल क्लासिफिकेशन में प्योर एलिमेंट या प्योर सब्सटेंस क्या होते हैं और क-, आपके मिक्सचर क्या होते हैं और उनके भी फर्दर टाइप्स क्या होते हैं। थैंक यू बच्चों।